Hello my dear students, remember there is no shortcut to success. आज का वीडियो थोड़ा सीरियस होने वाला है और हो सकता है आप में से कई बच्चों को ऑफेंड भी करे, बट ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। In this video I will tell you कि कैसे कुछ कोचिंग सेंटर्स ही वेदर फिजिकल और डिजिटल रिस्पॉन्सिबल हैं आपके फेल होने में। आज इस वीडियो में मैं आपको ca, cs और cma coaching industry में होने वाले तीन सबसे बड़े स्कैम के बारे में बताने वाला हूं। So watch this video till the end. I am your friend and educator CA Raj K Agrawal और आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं क्योंकि मैं दुखी हूं और डिसअपॉइंटेड भी हूं आपसे और कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट से, दोनों से। अच्छा, क्यों डिसअपॉइंटेड हूं? क्योंकि आपके साथ स्कैम हो रहा है और आपको समझ में भी नहीं आ रहा है। आप आगे चल के सीए बनने वाले हो, you will be auditor of large companies, आप बड़ी-बड़ी कंपनियों के फाइनेंशियल गलतियों को, एट टाइम्स फाइनेंशियल फ्रॉड को पकड़ोगे, पर अभी आप ये भी नहीं समझ पा रहे कि आपके लिए क्या सही है और क्या गलत। मैं बात कर रहा हूं फास्ट ट्रैक क्लासेस की। Yes, fast track classes are scam. हो सकता है कि आपको आश्चर्य हो और अजीब भी लगे कि अरे एक्स सर वाई सर तो कहते हैं कि फास्ट ट्रैक कोर्सेज तो रामबाण है, एक बार बस देख लिया तो पास होना पक्का है ना। और ये सबसे ज्यादा कब देखने को मिलता है पता है? After results. अब काफी सारे एजुकेटर्स आपको अपनी फास्ट ट्रैक क्लासेस बाय करने को कहेंगे, स्पेशली उन बच्चों को जो एग्जाम्स क्लियर नहीं कर पाए, और शायद आपके पास अभी तक मैसेज या कॉल आ भी गया होगा। अब देखिए, जो बच्चे एग्जाम नहीं क्लियर कर पाते हैं किसी भी रीजन से, वो दो तरीके के होते हैं। पहले वो जिन्होंने रेगुलर क्लास ले रखी थी एग्जाम के लिए, और दूसरे वो बच्चे होते हैं जिन्होंने क्लास ली ही नहीं थी, यानी उन लोगों ने सेल्फ स्टडी की थी। पहले बात करते हैं उन बच्चों की जिन्होंने रेगुलर क्लास ले रखी थी, उनको तो शायद दोबारा क्लासेस की जरूरत ही नहीं होती, बट स्टिल उनके अंदर फोमो क्रिएट करके कि तुम्हें दोबारा तो पढ़ना ही पड़ेगा वरना तुम दोबारा फेल हो जाओगे, फास्ट ट्रैक क्लासेस बेची जाती है। मेरा मानना यह है कि अगर आप फुल कोर्स से ही पास नहीं हुए तो फास्ट ट्रैक से तो पक्का नहीं होगे। What was actually lacking is a proper revision. अब चलिए उन बच्चों की बात करते हैं जिन्होंने क्लास ली ही नहीं थी, तो इन बच्चों की प्रिपरेशन फास्ट ट्रैक कोर्स से थोड़ी ना होगी। अरे आप ये तो सोचिए कि आप किस कोर्स की बात कर रहे हैं। We are talking about CA course. इसमें बहुत डिटेल पढ़ाई करनी होती है। ये कोई बीकॉम एमकॉम थोड़ी ना है जो थोड़ा मोड़ा पढ़ लिया और निकल जाएगा। और कहीं गलती से ये शॉर्टकट वाली पढ़ाई से इंटर निकल गया ना तो फाइनल में पक्का फंसेगा बच्चा, और वो भी लंबा। अरे तुम ऐसे सोचो कि सीए अगर इतना आसान होता तो हर साल 90% बच्चे फेल हो जाते।
I really urge you today and all of you कि सब कुछ बहुत डिटेल में पढ़ना, सिर्फ एग्जाम पास नहीं करना, लाइफ में बहुत आगे जाना है, खूब पैसे कमाना है, तो नॉलेज तो अच्छी होनी चाहिए। सीए को फाइनेंस का, टैक्सेशन का एक्सपर्ट कहा जाता है, भगवान माना जाता है इस फील्ड का। आप कैसे सोच सकते हो कि शॉर्टकट पढ़ाई से आप फाइनेंस और टैक्सेशन के एक्सपर्ट बन जाओगे? अगर आप ये सोच रहे हो कि आपका काम फास्ट ट्रैक क्लासेस से चल जाएगा तो यू आर कंप्लीटली रॉन्ग। अगर डर नहीं, हार नहीं और बस जीत की है चाह, तो छोड़ो ये शॉर्टकट और लग जाओ कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ाई में मेरे यार। I really fail to understand why some teachers compel that since you have less time you should go for fast track. भाई रिजल्ट के बाद समय कम है, आप फास्ट ट्रैक कर लो, rather than saying that there is no shortcut to success. वो क्यों नहीं बोलते खूब पढ़ना पड़ेगा बच्चों, कम समय है तो नेक्स्ट अटेम्प्ट दे देना, छोड़ दो इस बार, पर अच्छे से पढ़ के पास करो। पर ऐसा वो करेंगे नहीं, क्योंकि आप जितनी बार फेल होंगे ना, उनका धंधा उतनी बार चलेगा। अब भाई फेल होगे तो सेल्फ डाउट होगा, और मैं बताता हूं कि फेल होने के बाद आप सब क्या सोचते होंगे। यही कि यार अगर क्लासेस नहीं ली, ले ली होती, इस टीचर ने अच्छे से नहीं पढ़ाया, let us buy course of another teacher who is most famous, let me buy his or her fast track batch, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये बेस्ट है। फेल होने के बाद बस ये सोचो कि शायद मेरी ही प्रिपरेशन में कमी थी, मैंने ही पूरा सिलेबस कवर नहीं किया था। लेकिन नहीं, आप शॉर्टकट के चक्कर में बहुत सारे चैप्टर्स को मिस कर दिए। आप डिसाइड कीजिए कि आपको डिग्री के लिए पढ़ना है या सीए बनने के लिए। इतनी भी क्या जल्दी है सीए बनने की कि आप सीए बनने के बाद भी किसी काम लायक न रहें। इस सच्चाई से शायद आपको कोई अवगत नहीं कराएगा कि अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप सीए बन के भी मात्र चालीस हजार रुपए की नौकरी को भी तरसते हैं। जबकि आजकल एक सिंपल ग्रेजुएट अगर है ना with good communication skill who is doing maybe customer care job is also getting thirty thousand plus. इसलिए अच्छी नॉलेज होना बहुत जरूरी है। And I always say that there is no shortcut to success. तो आखिर ये प्रोडक्ट्स बिकते क्यों हैं? क्या टीचर्स को नहीं पता कि इसमें आप पास नहीं हो पाओगे? आपको जान के हैरानी होगी कि उन्हें भी ये बात पता है, मगर वो जानते हैं कि मार्केट में इसी चीज की डिमांड है। आप बच्चे सोचते हैं कि कैसे हम कम से कम पढ़ के पास हो जाएं, and they know very well कि बच्चे उसी कोर्स को परचेस करेंगे जो उन्हें ये फॉल्स होप देता है कि वो कम समय में पढ़ के एग्जाम के लिए तैयार हो जाएंगे और क्लियर भी कर लेंगे।
However, they very well know that it won't help you to succeed. उन्हें ये बात बहुत अच्छे से पता है कि उस फास्ट ट्रैक कोर्स से कुछ नहीं होने वाला और बच्चे दोबारा फेल हो जाएंगे, but still the game is on. आपको यह भी समझना चाहिए कि सीए जैसे कोर्स का रिजल्ट जो होता है वो कितना है, जनरली 10%। अब अगर फास्ट ट्रैक कोर्स पढ़ के ये स्टूडेंट पास हो जाते तो ये रिजल्ट इतना पुअर क्यों होता? और कई एजुकेटर्स, जिसमें से एक मैं भी हूं, सिर्फ इनकम टैक्स यानी कि आधा पेपर सिर्फ 50 नंबर का 200 से अधिक घंटे से ज्यादा का मैं क्यों पढ़ाता हूं? या मेरे जैसे दूसरे और एजुकेटर कुछ डिटेल्ड क्लासेस क्यों लेते हैं? अगर फास्ट ट्रैक से काम चल गया होता तो मैं भी आपको फास्ट ट्रैक के नाम पर ऊपर ऊपर से पढ़ाकर 50 घंटे में सब्जेक्ट खत्म कर देता। मगर मुझे पता है ना कि इससे ना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ना आप कुछ रिटेन कर पाओगे और ना पास होगे। ये समझ जाइए कि ये सब हवाबाजी है। अच्छा, एक और झांसा आपके साथ हो रहा है और ये फास्ट ट्रैक क्लासेस से भी बड़ा है। आपको पता है वो क्या है? अ डे बिफोर एग्जामिनेशन वाला मैराथन। मेरा ऐसा मानना है कि लास्ट मोमेंट पे तो आपको कुछ नया पढ़ना या सुनना चाहिए ही नहीं और सिर्फ सेल्फ रिवीजन पे फोकस करना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि ये मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूं, मैंने खुद भी अपनी सीए जर्नी में यही प्रैक्टिस किया है। आपको पता है, जब मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेता था और रिवीजन अपना स्टार्ट कर देता था, तो रिवीजन के दौरान मैं हर सब्जेक्ट के लिए एक फाइनल नोट्स बनाता था 25 से 30 पेजेस का, और एग्जाम के दिन बस उसी 25 से 30 पेजेस को पढ़ता था। एग्जाम के 7 दिन पहले से ही मैं कुछ भी नया पढ़ना या सुनना बंद कर देता था। और यह बहुत बड़ा फैक्टर है कि मैंने ऑल इंडिया रैंक के साथ सीए एग्जाम क्वालिफाई किया है। और ये टीचर्स जो आपसे कह रहे हैं ना कि 20 घंटे का एग्जाम से पहले एक दिन वाला मैराथन कर लो, शायद इन्होंने भी अपनी लाइफ में ये नहीं एडॉप्ट किया होगा और लास्ट मोमेंट पे सेल्फ स्टडी ही की होगी। और यकीन मानिए, लास्ट मोमेंट पे सेल्फ रिवीजन ही वर्क करता है। आप शायद रिलेट कर पाएंगे कि कितने बच्चे तो डीमोटिवेट हो जाते हैं लास्ट मोमेंट पे कुछ नया सुन के कि यार मुझे तो ये पता ही नहीं था, मैंने तो ये कभी पढ़ा ही नहीं, ओ my गॉड ये टीचर क्या बता रहा है, और उनका एग्जाम भी इसी रीजन से खराब हो जाता है। मुझे तो लगता है कि एज अ टीचर ऐसे मैराथन कराना ही नहीं चाहिए लास्ट मोमेंट पे, और अगर वो कराते भी हैं तो you should not watch it.
लास्ट मोमेंट पे आपको बस खुद की पढ़ाई पे और खुद पे भरोसा रखना है। मुझे नहीं मालूम कि मैं आपको कन्विंस कर पाया हूं कि नहीं, क्योंकि आप खुद स्पून फीडिंग के एडिक्ट हो चुके हो। अब एक आखिरी स्कैम जो आपके साथ किया जाता है वो है व्यूज का। आप क्लास लेने जाते हैं तो देखते होंगे कि कोई 1.2 व्यूज दे रहा है, कोई 1.5 व्यूज दे रहा है, मगर वैलिडिटी कितनी होती है? एक साल, तीन साल, at times even life time. अरे भाई, किसको बेवकूफ बना रहे हो? सीए स्टूडेंट हैं आप सब। 1.2 व्यूज तो आपके टीचर के साथ साथ ही लेक्चर देखने में ऑलमोस्ट ओवर हो जाता है। और फिर मान लीजिए रिवीजन करना है तो आप कहां से देखेंगे? और वही टीचर अपनी मोटिवेशन वाली वीडियो में आपको बताते हैं कि दो से तीन बार रिवीजन किया करिए, रिवीजन का ज्ञान देते हैं आपको, but they seriously don't want कि आप रिवीजन करें, क्योंकि revision is the key to success. और कहीं आप सक्सेसफुल हो गए तो ये फास्ट ट्रैक वगैरह कौन खरीदेगा? जिनकी रैंक आती है ना वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, उनकी तो आएगी ही, इसलिए उनसे कंपेयर मत कीजिए। और वो बहुत लिमिटेड है, डेढ़ लाख बच्चे एग्जाम देते हैं ना तो पचास की रैंक आती है। देखिए, एक टीचर का मेन एम क्या होना चाहिए कि जो उसका स्टूडेंट है, इन केस अगर वो फेल भी हो जाता है तो क्या लाइफ में कुछ बेहतर कर पाएगा या नहीं? क्योंकि सीए जैसे कोर्सेज में कोई भी नहीं कह सकता कि मेरे सारे स्टूडेंट पास हो जाते हैं। तो किसी भी टीचर के लिए रैंक होल्डर प्रोड्यूस करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये एनालाइज करना कि उसके कितने स्टूडेंट फेल हो जा रहे हैं, क्योंकि मात्र एग्जाम क्वालिफाई करना is not a big deal. वो तो कोई जल्दी करेगा, कोई थोड़ा लेट से करेगा, मगर क्या वो रैंक लाने वाला, क्या वो क्वालिफाई करने वाला, अर्ली क्वालिफाई करने वाला लाइफ में कुछ कर पा रहा है बेहतर, कितनी जल्दी सक्सेस वो पा रहा है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। मेरा मानना है कि वो बच्चे जो फेल हो जाते हैं, अगर वो चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बन पाते हैं तो वो अकाउंटेंट बन के सक्सीड करें लाइफ में। याद रखिएगा, एग्जाम क्वालिफाई करने के टारगेट से जब तक पढ़ाई होती रहेगी तब तक सही मायने में एजुकेशन नहीं पहुंच पाएगी। पढ़ाने का मकसद होना चाहिए कि जो बच्चे फेल हो रहे हैं, they are also feeling satisfied, fail होने के बाद भी satisfied that yes we have knowledge and they can really do something meaningful in their lives. उन्हें ऐसा नहीं फील होना चाहिए कि अगर वो नहीं कर पाएंगे ये तो कुछ नहीं कर पाएंगे लाइफ में, क्योंकि आज बच्चे ऐसा फील कर रहे हैं। एंड दैट्स द रीजन कि आज खेलने कूदने और फ्री रहने की एज में students are going to depression, feeling like failures. बच्चों, मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको बस एग्जाम पास करने की नॉलेज ना दूं, बल्कि वो नॉलेज दूं जो आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में आपके काम आए, जो आपको रियल प्रोफेशनल बनाए। और जो बच्चे मेरी टेक सीरीज यूट्यूब पर देख रहे हैं वो इसे अच्छी तरह से जान रहे हैं।
और मेरे स्टूडेंट्स ये भी जानते होंगे कि मेरे सारे ही क्लासेस में अनलिमिटेड व्यूज होते हैं, क्योंकि मैं आपको नंबर्स या कस्टमर्स की तरह नहीं बल्कि हमारे देश का भविष्य के रूप में देखता हूं। सो दैट्स इट। आपको इन चीजों का ध्यान रखना है और सोच समझ के डिसीजन लेना है। ओके, शुरुआत है मुश्किल मगर अंत है शानदार। सीए का सफर है थोड़ा लंबा मगर मंजिल है आसमान। इस वीडियो को बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इन स्कैम से बच पाए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बिना टीचर का नाम लिखे आप अपना दर्द लिख सकते हैं। अगर आप मेरी बताई हुई बातों से सहमत हैं और आप भी एक नॉलेजेबल और सक्सेसफुल इंसान बनना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखिएगा hashtag no shortcut to success. Before I go, let me share this disclaimer. This video is not meant for targeting or defaming any individual teacher or any institute. This video is my observation over many years that I really wanted to share with all my beloved students. Okay, thank you for watching. Bye bye, take care and all the best.